नमस्कार मित्रों स्वागत आप सभी का आपकी अपने इस पसंदीदा यूटूब चैनल में जी हां मित्रों रेलबे गुरूब डी दो हजार बाईस एक्जाम को लेकरके जो हमारी स्रेंकला चरीती जी एस जीकी को लेकरके 25 में से 25 का तड़का सीरेज जी हां नेक्स सीरीज यानि की सीरीज सेकेंड आज चुकी है जी हां जो सलेक्षन का बादा है वो कम्प्रीट होगा मित्रों तो यदि आप हमारी चैनल पर पहली बारे विजीट कर रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब करते हैं पास में जो वेल आकन उसको प्रेस करेंगे ताकि समय से लेटेस्ट वीडियो का नोटिविस्ट आपको मिलता रहेगा एक एक प्रसन आपका यहां पर इस वीडियो का सेलेक्षन दिलाने बाला है मित्रों तो वीडियो को आते ही लाइक सेर कर देंगे तो हमारा पहला प्रसन है आपका मानव द्वारा सर्व प्रथम प्रयक्त अनाज था यानि सबसे पहले किस अनाज का प्रयोग किया गया था मानव के द्वारा option आपके सामने दे हुए है पर्याप समय है आपके लिए 10 सेकंड का समय दिया जाएगा ठीक है और आप उसमें अपना सही answer लगाने की कोशिज करेंगे तो यहां से जो right answer है यानि सबसे पहले मानाप के दौरा जिस अनाज का प्रयोग किया गया था वह आपका जो था ठीक है यानि की answer हो जाएगा C correct हो जाएगा ठीक है अगला प्रसन आपके लिए एक जोते हुए खेट की खोज की गई तो कहां पर की गई थी option दिये हैं आपके सामने बैतर तरीके से option को read करेंगे प्रसन को read करेंगे कोई भी गलती नहीं करेंगे अगला प्रसन आपके लिए असोक के सिलालेखों में प्रयुक्त भासा है जानी की asok के जो सिलालेख थे उन में प्रयुक्त भासा कौनसी है option दिये हुए यहाँ पर ready करेंगे बैतर तरीके से तो असोक के सिलालेखों की जो भासा थी प्रयूक की गई थी वह प्राकरतिक बासाती यानि कि आंसर यहां से भी करेक्ट हो जाएगा आपका अगला प्रशन आपके लिए योग दर्सन के प्रतिपादक है एक एक प्रसन इंपोड़ेंट है आपके एक जाम को देश्टीकत रख्तियों में तरो तुझी हैं तो योग दर्सन के जो प्रतिपादक हैं, वो पतांजलीम हैं, यहां से आंसर जाएगा option A की ओर, यानि option A बिल्कुल से correct हो जाएगा आपका, आगला प्रसन आपके लिए, चोलों की राजदानी थी, चोलों की राजदानी क्या थी, इस तरह भी प्रसन बन सकता है, ठीक है, option दिये हुए हैं, सही जब आप स्वेम से लगानी की कोशिश करेंगे, तो चोलों की जो राजदानी थी, वो अतन्जोर थी, यानि की आंसर आपका यहां से डी करेक्ट हो जाएगा, आगला प्रसन आपके लिए, कोणार का सूर्य मंदर किसने बनवाया था, most important प्रसन है, हर नर्सिंग देव बर्मन के दौरा बनवाया गया था, यानि की आंसर आपका यहां से एक करेक्ट हो जाएगा, अगला प्रसन आपके लिए, मुहमद बिन तूगलक अपनी राजधानी दिल्ली से ले गया था, ठीक है, या दिल्ली से इस्थान अंतर की थी, तो यह भी प्रस परिवर्दित होती रहती है लेकिन आपको सही आंसर याद रखना है तो मुहम्मद बिन तोगलक के दोरा जो अब अपनी राजधानी दिली से इस्ताना अंतर्च की गई थी वो दौलता बाद थी यानि कि आंसर यहां पर आपका एक करेक्ट हो जागा दौलता बाद आगला प प्रसने इंपूर्ड एंट है मित्रो आरार भी गुरूप डी को देश्टिक रखते हुए और अन एक्जाम के लिए उतने ही कारगार प्रसन है यह भी तो तूते एहिंद अमेर कुसरों का जो जन्म हुआ था वो पट्याली में हुआ था यानि के पट्याली एटा में आंसर सी यहां से करेक्ट जाएगा यहां से जो आंसर है वो सी करेक्ट चला जाएगा ठीक है पट्याली एटा अगला प्रसन आपके लिए अकवर ने दीन ए इलाही किस बर्स में प्रारम किया था दीन ए इलाही जो प्रारम की गई थी अकवर के द्वारा वो किस बर्स आरम की गई थी यहां से राइट आंसर आपका क्या हुआ एक-एक प्रशन इंपूडेंट है तो अकवर के द्वारा दीन ए इलाही का आरंब जिस बर्स किया गया था वे बर्स थी 1582 यानि कि आंसर आपका डी करेक्ट हो जाएगा 1582 से दीन ए इलाही का आरंब किया गया था अकवर के द्वारा अगला प्रसनाप के लिए बासको डिगामा काली कट पर किस बर्स में आया था बासको डिगामा एक यात्री था जो काली कट पर किस बर्स आया था option दिये हुए हैं तो बासको डिगामा जो काली कट पर आया था वो 1498 AD में यानि की answer आपका भी यहां से correct हो जाएगा अगला प्रसनाप के लिए भारत के प्रथम Governor General थे option आपके सामने दिये हुए है एक-एक प्रसनाप के लिए important है तो भारत के प्रथम Governor General थे तो यहां से जो right answer होगा वो Warren Hustling यानि की answer भी आपका correct हो जाएगा भारत के प्रथम Governor Warren Hustling थे ठीक है अगला प्रसन आपके लिए नेक्स्ट है 877 के स्वाधिनता संग्राम का प्रतीक था अठारह सो सत्तामन की जो स्वाधिनता संग्राम हुआ था उसका प्रतीक को लेकर के प्रसन पूछा गया है तो यहाँ से जो राइट आंसर है कमल और रोटी स्वाधिन्दा संग्राम का जो प्रतीक था वो कमल और रोटी थी आंसर एक करेक्ट हो जाएगा आपका अगला प्रस्ण आपके लिए निम्न मैंसे कौन भारतिय कांग्रेस की अध्यच रही इन मैंसे कौन थी जो भारतिय कांग्रेस की अध्यच रही थी आप्सन रिट करेंगे और तुरंट देखे प्रस्ण को और आप्सन को देखते ही तुरंट जवाब लग जाना चाहिए 10 सेकंड के अंतर गती ठीक है तो राइट आंसर आपका जाएगा एनिबेसेंड यानिके आंसर सी यहां से करेक्ट है अगला प्रस्ण आपका जलिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था तिति आपसे पूची गई है क्योंकि तिति को लेकर के एक प्रस्ण आपका निशित रूप से बनता ही है तो जलिया वाला जो हत्या कांड है वो कब हुआ था या इस तरह भी प्रस्ण बन सकता है तो राइट आंसर आपका यहां से तेरे अप्रेल उन्नीस तो उन्नीस और कहां पर हुआ था यदि यह पूचा जाएगा तो अम्रस्ण में ठीक है तो यहां से जो राइट आंसर है वो सी है तेरे अप्रेल उन्नीस तो न्नीस में हुआ था और कहाँ पर हुआ था अम्रसर में ठीक है ये भी आपको याद रखना है कई बार सहर भी पूछ ली जाता है ठीक है अगला प्रसनाप के लिए प्रत्वी की जुड़वा वहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम क्या है जिसे प्रत्वी की जुड़वा वहन या भगनी कहा जाता है ठीक है तो यहां से जो राइट आंसर है वो आपका आप्सन भी यानि की सुक्र है सुक्र को प्रत्वी की जुड़वा वहन या उसकी भगनी कहा जाता ठीक है अगला प्रसनाप के लिए संसार की चत किसे कहते है रूप आपदा वर्ड ठीक है यहां से आंसर आपका क्या होगा संसार की चत किसे कहते है ठीक है आपके सामने दे हुए तुरंट जबाब आपका लग जाना चाहिए तो संसार की चत का जाता है या रूफ अब दवड का जाता है पामीरगी अंसर आपका यहां से C करेक्ट हो जाएगा अगला प्रस्ण है प्रत्वी के धरातल से उपर की ओर बायू मंडल के भिमिन इस्तरों का सही अनुक्रम है प्रत्वी के धरातल पर जो वायू मंडल के इस्तर होते हैं चोब मंडल है, समताम मंडल, आयन मंडल और मध्य मंडल इनका एक क्रम, सही क्रम पूछा गया है तो यहां इसे लेकर के एक प्रसनाप का निश्यत रूप से बनता है यहां बनता है कई बार, किस मंडल में कौनसी घटना परकेरत होती है यहां से लेकर के बनता है और कई बार यह सीकेण्स में आ जाती है तो यहां से जो राइट आंसर है तो याद होना चाहिए कि प्रत्वी के धरातल के उपर जो वाय मंडल के विवरिस्थन है उनका सही अनुक्रम है तो सबसे पहले आपका छोब मंडल आता है उसके बाद समताब मंडल मध्य मंडल और लाश्ट में आयन मंडल यानि कि आंसर यहां से आपका C करेक्ट हो जाएगा ठीक है आंसर यहां से C आपका करेक्ट होगा अगला प्रस्णाप के लिए टौनरेडा बहुत प्रबल ऊसर कटबंदी यह चक्र बाद है जो उठती है टौनरेडो चक्र बाद है वो कहां कहां से उठती है ठीक है यहां पर आपको तेहना है और जवाब देना है तो यहां से जो राइट आंसर होगा वो आपका केरेवियन के सागर से उठते हैं ये चक्रवाद जो है टॉर्नेडो ठीक है तो आंसर आपका यहां से एक करेक्ट हो जाएगा अगला प्रसना आपके लिए बिस्व में निमलिक्त देशों काकुल रेलवे लंबाई की दरस्टी से सही अनुकरम है सही अवरोही करम पूचा गया है रेलवे की लंबाई की दरस्टी से बिस्व में पूचा गया है तो यहां से भी आपको राइट आंसर देना है तो यहां से जो राइट आंसर है तो वो अप्सन डी है यानि के संयक्त राज अमेर का कनाड़ा भारत जन्मरी ये आपका अब रोही क्रम है, रेलवे में बिसो में रेलवे की लंबाई को दिश्टिकित रखते हो, ठीक है, अगला प्रसन आपके लिए, माना दर्रा इस्तित है, इस तरह भी प्रसन बनता है, तो यहां से जो राइट आंसर होगा, वो उत्राखंड होगा, यानिके माना दर कंपास की ठेटी के लिए सबसे उप्योगत् है सबसे उप्योगत्स हैugs का बीटि के लिए प्रस्縁प कि के लिए सर्वादेक उप्योगत्स है। अगला प्रस्णाप के लिए निम्लिक्त उध्योगों में से भारत में प्राचीन उध्योग है भारत का या प्राचीन उध्योग कौन सा है तो ये भी इस तरह भी प्रस्ण मनता है ठीक है याद रखेंगे तो इन में से बताना है ये दिये हुए है तो यहां से जो राइट आंसर है आप तुरन समझ जाएंगे गांदे जी का चरका यानि की सूती वस्त जो है भारत में प्राचीन उध्योग है ठीक है अगला प्रसना आपके लिए निम्न मैंसे कौन सही सुमेलित नहीं है इसका ध्यां रखना है हाँ और ना वाले में यह परवत और दर्रे दे हुए है यह राज्य कहाँ पर पाए जाते है ठीक है इसको रीड करेंगे और जवाब देंगे सुमेलित नहीं है तो यहां से समझ गए तुरन्त आप आंसर सी हो जाएगा क्योंकि नाथूला दर्णा जोके में बेगाले में नहीं है ठीक है तो आंसर आपका यहां से सी करेक्ट हो जाएगा आप्सन के अकॉर्डिंग अगला प्रसन आपके लिए समाजबादी तथा धर्म निर्पेच सब्द सम्विदान की प्रस्तावना में समलेत किये गई थे किस संसोदन में किये गई थे यह प्रसन में आपसे पूचा गया है ठीक है तो समाजबादी और जो धर्म निर्पेच सब्द जोड़े गई थे सम्विदान की प्रस्तावना में वो 42 में संभिदान संसोदन में जोड़े गए थे तो यहां से आंसर आपका क्या है होगा 42 में संभिदान संसोदन यानि के आंसर भी यहां से करेक्ट हो जाएगा ठीक है आगला प्रस्ने आपका भारत में राष्टपरती का निरवाचन किस प्रकार का होता है यानि जो राष्टपती का निर्वाचन होता है चुनाब होता है वो किस प्रकार से होता है प्रस्ण में पूछा गया है तो यहां से जो right answer होगा यानि कि भारत में राश्टपती के निर्वाचन का जो प्रकार होता है वो आप्रत्यच मतदान के द्वारा होता है यानि कि answer आपका D यहां से correct हो जाएगा ठीके अगला प्रस्ने आपका लोगसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है यानि लोगसभा का जो कोरम होता है वो कुल सदस्य की संख्या का कितना होता है या कितना भाग होता है इस तरह भी प्रस्ने बनता है आपका ठीके तो यहां से जो right answer है कुल सद्यस्यों की संख्या का होता है वो एक वट्टे 10 मा भाग यानि कि एक वट्टे 10 answer D correct हो जाएगा यहां से ठीक है अगला प्रस्न आपका भारतिय सम्मिधान का संरच्छक कौन है भारतिय सम्मिधान का संरच्छक कौन होता है यानि answer आपका यहां से जाएगा D option की ओर ठीक है अगला प्रस्न आपका भोजन, काम और उत्पादन का नारा निमनाकित में से दिया गया था तो यह पंचवर्सी योजना दी गई है या इस तरह भी प्रस्न बन सकता है कि किस पंचवर्सी योजना में यह नारा दिया गया था तो यहां से आपको बिसेस कर ध्यार रखना है तो यहां से जो right answer है यानि भोजन, काम और उत्पादन का जो नारा दिया गया था उस पंचवर्सी योजना का नाम था सात्वी पंचवर्सी योजना यानि answer आपका एक करेक्ट हो जाएगा यहां से ठीक है अगला प्रसना आपके लिए भारतिय रेजर बेंग का लेखा वर्स accounting year है या किस year को accounting year रखा गया है ठीक है तो यहां से आपका right answer क्या होगा लेखा वर्स भारतिय रेजर बेंग RBI का जो accounting year है right answer आपका जाएगा option B की ओर July June ठीक है अगला प्रसना आपके लिए भारत में गरीबी को परिवासित किया गया है यानि के भारत में गरीबी की जो definition है वो किस प्रकार से दी गई है ठीक है option आपको दीखने है तो यहां से जो right answer होगा तो यहां से जो right answer है वो आपका C option है calorie प्राप्ती के आधार पर ही भारत में गरीबी रिखा को परिवासित किया गया है मित्रो तो यह थे मित्रो टूडे के सबसे एहम और सेलेक्टेड आरावर्वी गुरूप D exam के लिए सबसे most important GKGS के प्रस्ण आसा करते हैं प्रस्णों की सरंकला आपको पसंद आई होगी तो प्रस्णों की सरंकला पसंद आई थे more than like और share करेंगे वीडियो को और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो अपनी तैयारी को बहतर बनाने के लिए और अपना revision करने के लिए चैनल को subscribe करते हुए पास में बेल आकन प्रेस जरू करेंगे मित्रूप मिलते हैं हम next video के साथ तब तक आप सभी कोन मसकार है धन्यबाद मित्रूप